Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में देखने वाले हैं, अभी आपका मॉर्निंग में एक पेपर हुआ है यूपी बोर्ड में, जो भी छात्र हैं एनसीईआरटी बोर्ड से, उनका पेपर हुआ है बेटा हिंदी का, हाई स्कूल बोलो। क्लास टेन की बात करने वाला हूँ, क्लास जो आपका टेन है उन वालों की बात करने वाला हूँ। हिंदी का पेपर हुआ है दो हज़ार बाईस का, देख रहे हैं कोड ये है, सत्तर नंबर का पेपर पूछा गया था, तीन घंटे पंद्रह मिनट में सॉल्व कर रहा था, पूरे पेपर को सोल्यूशन कराऊंगा। मैंने दो हज़ार बाईस में आने वाले क्वेश्चन दे रखे हैं, वही क्वेश्चन पढ़ लेना, वहां से बाहर कुछ नहीं जाने वाला, ठीक है। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। आप सोचते होंगे पेपर कहाँ मिलेंगे, तो आपने Important question दिए तो प्ले लिस्ट में जाकर देख लेना, हाई स्कूल और इंटर वाले में, याद रखना इससे बाहर कुछ नहीं जाने वाला। यहाँ देख सकते हो, यहाँ आपको पंद्रह मिनट जो परीक्षा में दिए गए हैं एक्स्ट्रा, तीन घंटे पंद्रह मिनट, इसको आपको परीक्षा को पढ़ने के लिए दिए गए हैं। देखो प्रश्न पत्र को पढ़ने के लिए दिए गए हैं, ठीक है, निर्धारित है। अब यहाँ मैं आपको नीचे चले जाते हैं। अब पहला क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं, आपने कितने क्वेश्चन करके आए, कितने नंबर के करके आए, आप ध्यान से देख सकते हो। यहां देखो बोला गया है पहले क्वेश्चन के काम में देखिए, निम्नलिखित कथन में से एक कथन सही है, उसकी आपको पुष्टि करनी है। यहां देखो, यहां बोला गया है पहला जो बात की जाए, हिंदी प्रदीप पत्रिका के संपादक कौन थे, तो हिंदी प्रदीप के वो थे बालकृष्ण भट्ट, ठीक है। तो बालकृष्ण भट्ट ये कह रहा है मुंशी प्रेमचंद, बिल्कुल गलत हो जाएगा, तो ये वैसे ही तितली कहानी बिल्कुल खत्म हो जाएगी, जयशंकर प्रसाद की है, ठीक है, एक विधा है नहीं। अब देखो यहां बात की जाए महावीर प्रसाद द्विवेदी के सरस्वती पत्रिका के संपादक थे, बिल्कुल सही बात है, ये ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे, सी is right होगा, जिसने सी दिया है परम सत्य आंसर रहने वाला है। उसके बाद में नीचे जाइए, <clears throat> देखो मैं थोड़ा बड़ा करके दिखा दूंगा ताकि आपको ये देखो, ये आपका खा वाला ऑप्शन पे जाइए, देखो दिखाई देता होगा आपको साफ, I hope दिखाई दे रहा है। चलो यहां देखिए, यहां खा वाले ऑप्शन यहां कह रहा है त्याग पत्र के लेखक का नाम बताना है। त्याग पत्र, तो त्याग पत्र था उसके लेखक का नाम बताना है बेटा, ठीक है। त्याग पत्र किसके लेखक है, आप इसमें देखो, आपको त्याग पत्र में चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो त्याग, ठीक है, जो चार ऑप्शन दे रखे हैं बिल्कुल सही है, ए is right होगा, जो जय कह सकते हैं जिनेन्द्र कुमार हो जाएगा, ठीक है, जिनेन्द्र कुमार है, उनकी है त्याग पत्र, ठीक है। जो त्याग पत्र है, याद रखना, जो त्याग पत्र, जो त्याग पत्र है वो कौन है, इसके राइटर्स कौन है, लेखक कौन है, तो आप हो गए जैनेन्द्र कुमार है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए को जिसने भी लगाया बिल्कुल राइट होगा। ध्यान रखो अपने कितने नंबर के क्वेश्चन करके आओ वो देख लो एक बार। उसके बाद में यहां देखो ध्यान से, गा वाले ऑप्शन में जाइए, गा वाला ऑप्शन बोल रहा है आपसे, देखो गा वाला यहां बोल रहा है निम्नलिखित रचना में से किसी एक रचना रचना के लेखक का नाम बताना है, ठीक है। अब यहां चार ऑप्शन दे रखे हैं जिसमें से केवल एक करना था आपको, जो भी कर रही है। अब देखो बाण कृष्ण की जो कहना है बाण भट्ट की आत्मकथा कौन है, इसके राइटर कौन है वो हमसे पूछा है। बाण कृष्ण के जो क्या है बाण भट्ट की आत्मकथा किसकी थी वो उसका राइटर बताना था। सेवा सदन किसकी है, नदी के दीप किसके हैं, गुनाहों के देवता कौन है, इनके राइटर का आपको नाम बताना था, ठीक है। तो आपको ये हो जाएंगे हजारी प्रसाद द्विवेदी थे, हजारी प्रसाद जी की है ये, ठीक है, जिसने भी हजारी प्रसाद लिखा है बिल्कुल राइट होगा। यहां बात की जाए सेवा सदन किसकी है, तो सेवा सदन के है प्रेमचंद्र जी हैं, ठीक है, कौन है बेटा, प्रेमचंद्र जी हैं, सेवा सदन के प्रेमचंद्र जी हैं। यदि बात की जाए, यदि देखो जिसने भी ऑप्शन किया है कोई दिक्कत नहीं है, जो भी आप एक करना था, लेकिन चारों के मैं आंसर बता देता हूं ताकि जो भी बच्चे लगा के आए होंगे उनको बिल्कुल राइट होगा। यहां नदी के दीप की बात की जाए, नदी दीप किसकी है, अज्ञ जी की है, किसकी है बेटा, अज्ञ जी की रचना है, आज्ञ जी की है। उसके बाद में गुनाहों के देवता की बात की जाए, गुनाहों के देवता कौन है? धर्मवीर भारती, ठीक है, धर्मवीर भारती, ठीक है। आपको समझ में आ गया, ये चारों के आपको राइट राइटर के नाम मैंने बता दिए कौन किसका है। तो आपने जो भी ऑप्शन यहाँ किया के आए बिल्कुल सही है, तो इसको बिल्कुल राइट कर देना कि आपका यहाँ से एक नंबर क्लियर हो जाता है। ये एक एक नंबर की क्वेश्चन है, देख सकते हो, एक नंबर यहाँ से क्लियर हो जाता है। आप उसके बाद में नोट कर लेना। अब देखो यहाँ घा वाले ऑप्शन में चले जाइए, किसी कह रहा है किसी एक रेखा चित्र विधा के लेखक का नाम बताना है, कोई भी एक रेखा चित्र जो विधा है उसके आपको राइटर का नाम बताना है। तो यहाँ आप सिंपल लिख सकते थे, जो घा वाला आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, आप किसी एक का लिख सकते हैं, आप लिख सकते हैं पदम पदम सिंह का भी लिख सकते हैं, पदम सिंह, ठीक है, पदम सिंह शर्मा इनका नाम है, पदम सिंह शर्मा लिख सकते हैं, ठीक है, पदम सिंह शर्मा लिख सकते थे यहाँ। और दूसरे की बात की जाए श्री राम शर्मा भी लिख सकते थे, श्री राम शर्मा, ठीक है, श्री राम शर्मा, दोनों चलेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। एक ये मैंने दो एक्स्ट्रा बता दिया, इसका आंसर किसी एक करके आया होगा तो कोई दिक्कत नहीं, एक नंबर यहाँ मिल जाएगा, नहीं करके आया तो कोई बात नहीं है, छोड़ भी सकते हो यार, पता नहीं है तो छोड़ के ही आओगे ना। अब यहाँ देखो, यहाँ अड़ा की बात की जाए, यहाँ कह रहे हैं एकांकी लेखक के नाम बताना है, एकांकी मतलब एक एकांकी लेखक का नाम बताना है। एकांकी लेखक कौन कौन से, देखो बालकृष्ण के, देखो सॉरी बालकृष्ण भट्ट भी है, पहला लिख देना बालकृष्ण भट्ट, ठीक है, बालकृष्ण, बालकृष्ण भट्ट पहले राइटर हो जाएंगे तुम्हारे बालकृष्ण भट्ट। दूसरे की बात की जाए वो हो जाएंगे शिक्षादान, ठीक है, बालकृष्ण भट्ट की कौन है, शिक्षादान इसकी कृति है, ठीक है, तो ये आपको बालकृष्ण भट्ट लिखना था यहाँ, ठीक है, बिल्कुल हो जाएगा क्लियर, बालकृष्ण भट्ट लिख देते काम हो जाता। अब यहाँ देखो दूसरे वाले ऑप्शन की ओर चलें, दूसरा वाला क्या हो जाएगा बेटा, दूसरा वाला देखो यहाँ कह रहा है निर्गुण भक्ति के धारा के कवियों के नाम बताना है आपको, दो कवियों के जो निर्गुण भक्ति धारा के कवि हैं उनके कौन, दो कवियों के नाम बताना है। दो कवि कोई भी बता सकते हो, जैसे कि निर्गुण की बात करें, अब निर्गुण में कौन कौन आ जाएगा, कबीर, कबीर जी आते हैं, निर्गुण के कबीर भी हैं आपको पता है, ठीक है। और बात की जाए सुंदर, सुंदर दास भी हैं, सुंदर दास लिख सकते हो, सुंदर दास, कबीर हो गया, सुंदर दास हो गया, हमसे दो के बारे में दो हो गए, और भी लिख सकते हैं नामदेव भी लिख सकते हैं, तीसरे नंबर पर नामदेव, नामदेव भी है। नंबर चार की बात करें, नंबर चार हो जाएगा आ, कह सकते हैं वीर भान, ठीक है, क्या हो जाएगा वीर भान। ये चार आप इनमें से कोई भी लिख सकते थे, जो भी आपको मन करते, जो भी आपका मन किया होगा या फिर क्या करके आओ आप राइट कर सकते हो, एक बार नोट कर सकते हो। उसके बाद में खा की बात की जाए, यहां बोला गया है प्रगतिवाद किन्हीं के दो कवियों के, प्रगतिवाद के किन्हीं दो कवियों के नाम बताना है। अब प्रगतिवाद की बात की जाए तो आप जानते हैं एक है नागा, नागा अर्जुन, ठीक है, नागा, नागार्जुन भी है, ठीक है, नंबर एक नागार्जुन हो जाएगा, ठीक है। और नंबर दो की बात की जाए, जस्ट दो मिनट रखेंगे हमारा, ठीक है, नागार्जुन हो जाएगा।
नागार्जुन जुन, ठीक है, नागार्जुन। और इसके बाद में हो जाएगा दूसरा जो पॉइंट रहेगा, दूसरा पॉइंट हमारा रहेगा त्रिलोचन भी हो जाएंगे, त्रिलोचन, ठीक है, त्रिलोचन भी इसके ही है, त्रिलोचन, ठीक है, प्रगतिवाद के हैं, त्रिलोचन भी हो जाएगा। और केदारनाथ अग्रवाल भी हो जाएंगे, केदारनाथ भी लिख देना नंबर तीन पे, जो भी आप लिख के आए हो, केदारनाथ, ठीक है, केदार केदारनाथ अग्रवाल, ठीक है, केदारनाथ भी अग्रवाल इनको नोट कर सकते हो। अब यहां समझ में आ गया, खा हो गया। अब चलो यदि गा की बात करें, अब यहां देखो गा में क्या बोला गया है, <coughs> देखो ध्यान से, जो गा वाला ऑप्शन है उसमें बोला गया है किन्हीं निम्नलिखित रचनाओं में से किसी एक कृति की रचनाकार का नाम बताना है, किसी एक रचनाकार का नाम बताना है। यहां देखो सांकेत दे रखा है, कामायनी दे रखा है, ठीक है, और चिदम्बरा दे रखा है और नीर नीरजा दे रखा है। अब बात करें सांकेत किसकी है बेटा, सांकेत के कौन है राइटर, आप कहोगे मैथिली शरण गुप्त जी है, ठीक है, ये गुप्त जी है, मैथिली शरण गुप्त, ठीक है। कामायनी की बात करें ये जयशंकर प्रसाद की है, ठीक है, जयशंकर, ये जयशंकर प्रसाद जी की है, ठीक है। और यदि बात करें चिदम्बरा की, ये पंत जी की है, किसकी बेटा, पंत जी की है। अब पंत सुमित्रानंद पंत, ठीक है। नीर नीरजा की बात करें ये महादेवी वर्मा की है, ठीक है, महादेवी वर्मा जी की है। आपको समझ में आ गया, चारों के मैंने राइटर के नाम लिख दिए, आपको जो भी पता हो, आप जो भी करके आए हो वो अपना खुद से कंफर्म कर सकते हैं कि आपका एक नंबर क्लियर हुआ या नहीं हुआ, ठीक है। अब उसके बाद देखो यहां यहां क्या दे रखा है, ध्यान से देखेंगे, ये तो आप ये तो आपका गद्यांश हो जाएगा, एक गद्यांश के बारे में आपको संदर्भ सहित व्याख्या करनी थी, बाकी कुछ नहीं था यहाँ, ठीक है। नीति अध्ययन के बारे में पूछा गया है, तो ये तो आप क्वेश्चन बड़े आराम से करके आए होंगे, मुझे पता है कि किससे लिया गया है, यही सब कुछ लिखना था। तो ये तीसरा क्वेश्चन आ जाता है जो आप एक गद्यांश में किसी गद्यांश से नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर देना है, फिर नीचे दिए गए प्रश्न, अब आपको देखो एक रेखांकित दे रखा है तो उनके कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, पहले उन क्वेश्चनों को देख लेते हैं एक बार, ठीक है। अब ये देखो चौथा पेज आ गया हमारा। अब यहाँ देखो पूरा सिस्टम है। अब यहाँ तीन क्वेश्चन दे रखे हैं हमसे। यहाँ देखो उपरोक्त गद्यांश के संदर्भ संदर्भ लिखना है, इसका जो ऊपर गद्यांश था ये कहां से लिया गया है, इसके राइटर कौन है, ये लिखना था। वहीं बात की जाए रेखांकित का आपको अंश के व्याख्या करनी है, मतलब जो आपको रेखांकित जो ऐसे अंडरलाइन की गई थी इसमें ऊपर, तो उसके बारे में आपको एक्सप्लेन करना था, उसका मतलब क्या होता है। वहीं आपसे पूछा गया है देखो प्रजातंत्र का आस स्पष्ट करना, जो प्रजातंत्र होता है उसका आस मतलब प्रजातंत्र की परिभाषा के बारे में एक्सप्लेन करना था। और प्रजातंत्र देखो प्रजा यहां बोला गया है देखो जिसका अर्थात यहां बोला गया है प्रजातंत्र जिसमें वह अपना पूरा विकास कर सके और साथ ही समूह का सामाजिक एकता भी हो, उसे प्रजातंत्र कहा जाता है। तो यहाँ परिभाषा आपको ऊपर छांट के ही लिखना था बस, बाकी कुछ नहीं था इसमें खास, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिएगा, उसके बाद में अब देखो खा वाला ऑप्शन आ जाता है, चाहे आप का कर सकते थे या फिर खा, जो आपका दिल करे वो कोई सा क्वेश्चन कर सकते थे, ठीक है, इसमें कोई खास नहीं है। दो दो नंबर के क्वेश्चन थे, तीन छह नंबर का हो जाता है। उसके बाद में चौथे क्वेश्चन पे पहुंच जाओ बेटा।
समझ रहे हो? चौथे क्वेश्चन को देखेंगे और चौथा क्वेश्चन बोल रहा है यहां आपसे पद्यांशों में से किसी एक पद्यांश का संदर्भ सहित व्याख्या करनी है। आप देख सकते हो इसमें एक पद्यांश दे रखा है, ठीक है। अब इस पद्यांश के बारे में आपको देखना है ये कहां से और कैसे आया है, चेक करो ये कौन से राइटर का है, ये कहां से लिया गया है, कौन से कवि का है, ये पूछा जाता है, ठीक है, कौन से कवि का है तो वो हमें पूछा जाता है। और आप आराम से इन क्वेश्चन को देख सकते हो, ठीक है, और ये कहां से लिए गए हैं। उसके बाद में ये इतना तो आप, ये तो आपको याद होना चाहिए भैया, तो ये तो कुछ लिखने की चीज थोड़ी होती है ना, समझाने की चीज होती है ये। बस आप थोड़ा सा, थोड़ी सी मेहनत करोगे ना, आपको राइटर का नाम पता होना चाहिए, कौन से पार्ट से लिया गया, ये सबको लिखना होता है, ठीक है, बाकी कुछ नहीं होता खास। अब यहां देखो निम्नलिखित में से एक लेखक का जीवन परिचय दीजिए और उनकी रचना का नाम लिखना है। अब यहां देखो जीवन परिचय के बारे में बोला गया और साथ में उनकी रचना बोली गई है। जैसे कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म कब हुआ, कहां हुआ, कैसे हुआ, किनके इनके पापा कौन है, मम्मी कौन है, यही सब कुछ लिखना होता है हमें। और बात की यहाँ जयशंकर प्रसाद की, जयशंकर प्रसाद क्या है, इनका जन्म कहाँ हुआ, ठीक है, बनारस में होता तो कहाँ हुआ, कैसे हुआ, इनके पिता कहाँ थे, इनके फिर उन्होंने अपनी शिक्षा कहाँ ग्रहण की, ये सब तो जीवन परिचय होता है। इनकी कमाई नहीं, ठीक है, आंसू तितली, ये सब लिख देते, इनकी रचनाएं हो जाती। एक का लिखने के लिए बोल रहा है, आप जो चाहे कर सकते थे, बहुत सिंपल है यार, समझ रहे हो, बहुत सिंपल है। उसके बाद में यहाँ देखो खा, देखो खा यहाँ बोल रहा है, कह रहा है निम्नलिखित कवि में से किसी एक कवि का आपको जीवन, यहाँ आपको लेखक था, यहाँ देखो लेखक थे, यहाँ कवि आ गए, अब हमें कवि लिखना है। अब कवि की बात करें, तुलसीदास देखा, सुमित्रानंद पंत देखा और रमेश त्रिपाठी दे रखा है। अब जो चाहे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, आपके सामने तीनों दे रखे हैं। अब यहां थोड़ा सा ध्यान देखो, थोड़ा फट रहा है इमेज, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन आपको साफ दिखाई देती होगी, I hope, ये मैं पढ़ के बता रहा हूं। यहां देखो बोला गया निम्नलिखित, यहां कह रहा है देखो निम्नलिखित संस्कृत गद्यांश में से आपको अनुवाद करना है। ये देखो एक संस्कृत का एक गद्यांश दे रखा है उन्हें, संस्कृत का एक गद्यांश है, इसका आपको अनुवाद करना है। अब यहां इनसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं, सॉरी अनुवाद करना है मतलब इसका मतलब क्या होता है, ठीक है। तो यहां या तो आप ये कर सकते हो, देखो यहां से लेकर, या तो आप यहां से लेकर यहां तक इसका अनुवाद कर सकते हो, अथवा में यदि ऊपर वाला आपको ये नहीं आता है तो इसका दूसरा वाला अनुवाद कर सकते हो। दूसरा अनुवाद क्या दे रखा है, देखो इसको, देखो ये वाला, देखो अथवा में ये ऑप्शन दे रखा है, ये वाला, ये वाला दे रखा है। देखो कह रहा है सर्व भवंतु सुखना सर्वे भद्राणु, देखा सर्वे संतु निरामया सर्वे भद्राणि पश्यन्ति मा कश्चित् भागवेत, कहते हैं ना सब, देखो सर्वे भवंतु सुखना, सभी लोग खुश रहे, ठीक है, सुख रहे, सर्वे संतु निरामया, सभी निरोग रहे, मतलब किसी को रोग ना हो, ठीक है, यही तो बोला गया है सर्वोदर्श, और सबको मां हम सबको ये चीज वरदान दो, ऐसे कैसे उसका वर्ड होता है, तो आप इसको बड़े आराम से आप कर सकते हैं, ठीक है। इसका हिंदी अनुवाद करना था, ये संस्कृत में लिखा है, इसका हिंदी बोलना था। अब यहां देखो सात का, देखो यहां कह रहा है सात का का की बात करें तो अपने यहां कह रहा है पाठ्य पुस्तक में से जो कंठ कह सकते हैं कंठस्थ में से एक श्लोक लिखना है। अब श्लोक क्या लिखना है, मतलब कि इस पाठ्य पुस्तक में ना आया हो, मतलब कि अब यहां देखो सर्वे बंधु सुखना सर्वे बंधु पसंती मां का भावित, ये तो आ गया, कोई और श्लोक लिख दो, बहुत सारे श्लोक होते हैं, जैसे कहते हैं श्री गुरु चरण सरोज रज निजमन मुकुल सुधारी, बन रहु रघुवर जो दायक फलचारी, बुद्धिहीन तनु जान के सुमरो पवन कुमार, बल विद्या देही मोहि हरो कलेश विकार। ये हनुमान चालीसा लिख दो यार, उसके कोई भी श्लोक लिख दो, कोई दिक्कत नहीं, चलता है, सब दौड़ेगा यार, समझ रहे हो। हनुमान चालीसा में कितने श्लोक हैं आपको पता है, उन कोई भी श्लोक का इस्तेमाल कर सकते हो, तो है ना, समझ रहे हो, कोई भी श्लोक का इसमें हाँ यूज कर सकते हो। यहाँ बात की जाए, यदि आपको पता होगा तो बड़े आसानी कर दोगे। यहाँ देखो खा की बात की जाए, निम्नलिखित में से कह रहा है प्रश्नों में से किन्हीं दो के प्रश्नों के आपको संस्कृत में उत्तर देना है, ठीक है। अब यहाँ देखो चार दे रखे हैं, इन दो में के किसी में आपको उत्तर दे देना। भारतीय संस्कृति मूल किस अस्ति, ठीक है, तो ये आपने पढ़ा होगा संस्कृत में, वो बात की गई है। मैं तो बहुत दिन से नहीं पढ़ा हूं, जब तक से हाई स्कूल किया तब से संस्कृत छोड़ दी है, सच बताऊं। अब यहां देखो, अब यहां मैं आपको ये चीज बता सकता हूं, आठवें के का के ऑप्शन में चले जाओ, आठवें के का में बोल रहा है हास्य रस और करुण रस की परिभाषा सहित उदाहरण बताना है। अब देखो क्या है, हास्य में क्या होता है, हास्य में हम किसी व्यक्ति के वेशभूषा को देखकर जो हमारे हृदय में, ठीक है, एक विनोद भाव उत्पन्न होता है, मतलब हंसने का भाव उत्पन्न होता है। तो कैसे कह सकते हैं उसका उदाहरण, हासी हासी भाजे देखी दूल्हा दिगंबर को पहुनी जे आवे हिमाचल की उछाव में, ठीक है। तो ये एग्जाम्पल दे सकते हो, मतलब बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं जो आप हंस सकते, मतलब किसी की देखकर आपको हंसी उत्पन्न हो जाती है। करुण रस जहां शोक उत्पन्न हो, किसी की मृत्यु को देख, मतलब कोई मर गया और उसको देखा और हमें क्या हुआ, एक अंदर से एक बहुत, एक बहुत क्या हुआ, एक दुख पैदा हुआ। दुख पैदा होने का मतलब होता है हमें करुण रस, मतलब शोक पैदा हुआ। जब कोई मर जाता तो शोक मनाते ना, तो वही तो होता है कि हम दुख मनाते हैं, दुखी प्रकट करते हैं। तो कोई दुखी के ऊपर एक श्लोक लिख देते हैं, क्या दिक्कत है, कुछ ज्यादा। अब हास्य रस के बारे में मैंने एग्जाम्पल दे दिया, हासी हासी भाजे देखी दूल्हा दिगंबर को पहुनी जे आवे हिमाचल की उछाव में। बहुत सारे एग्जाम्पल होते हैं, बुक में से आप कर सकते हो बड़े। अब देखो खा वाले ऑप्शन में जाओ, उपमा अलंकार का मतलब दो नंबर पक्के हो जाते हैं, दो नंबर समझ लेना। अब यहाँ क्या है, उपमा अलंकार और होता है उत्प्रेक्षा अलंकार। उपमा क्या होता है, इसमें क्या होता है, जहां क्या की जाती है बेटा, समानता की जाती है, ठीक है, मतलब कि ये इसके समान है, उपमा अलंकार कहलाता है। जहां सासी से क्या यूज होता है, ठीक है, जहां कोई भी ऐसा ऐसा कोई वाक्य होगा जिसमें सासी का यूज होता है बीच में, तो वो समझ लेना उपमा अलंकार। उत्प्रेक्ष अलंकार क्या होता है, उत्प्रेक्ष अलंकार जैसे माना मना मना जना जना जनु, ऐसा कुछ वर्ड यूज आ जाता है तो वो उत्प्रेक्ष अलंकार के अंतर्गत रखा जाता है। मान लो कि सीता राम से सुंदर है, ऐसे कुछ वर्ड लिख दो, क्या दिक्कत है, आप समझ जाओगे। या जो टीचर होगा ना आपको क्या चेक करने वाला, वो जबरदस्त तरीके से करेगा, आपके अंदर कितना टैलेंट है ये देखता है, तो आप वो दिखाओ ना जो है, छुपा काहे रहे हो तो, समझ रहे हो, उसको दिखाओ। तो आपको अपनी उसकी परिभाषा उदाहरण सहित लिख देना है। तो परिभाषा आप जानते हो जिसमें संभावना की जाती है। देखो जहां संभावना की जाती है उत्प्रेक्ष अलंकार कहलाता है, जहां उपमेय में उपमान की संभावना की जाती है उत्प्रेक्ष अलंकार कहलाता है, जहां समानता की जाती है वहां उपमा अलंकार होता है, ठीक है, उपमा अलंकार। जहां आरोप लगाया जाए वहां रूपक अलंकार होता है। समझ रहे हैं ना मेरी बात, बिल्कुल आसानी से। आप इन दोनों के मैंने एग्जाम्पल दे दिए, वो परिभाषा दे दी। देखो उपमा अलंकार में क्या होता है, समानता की जाती है, जैसे कि कैसे कह सकते हैं, आ, कह सकते हैं कृष्ण चरण चांद के समान है, ठीक है, कैसा चंद्र खिलौना ले हूं, कहता है मैं चंद्र खिलौना ले हूं, मैं चंद्र सा खिलौना ले हूं, ऐसे कहते ना, मैं चंद्र सा खिलौना ले हूं, तो चांद, चांद सा आरोप लगाया गया, मैं चांद के जैसा खिलौना लूंगा, आरोप। तो यहाँ रूपक अलंकार, उत्प्रेक्ष अलंकार, मान लो कि ये चीज मानो सोता हुआ सागर जगह, ऐसा कुछ होता है ना, तो वो चीज हमें एग्जाम्पल आपको याद करनी है। परिभाषा मैंने आपको दोनों बता दी। अब यहां देख लीजिए थोड़ा सा, आपको जो अच्छा लगे वो एग्जाम्पल ले सकते हो, बुकों में से, गैस पेपर में से वो पढ़ सकते हो। यहां बात की जाए दोहा और रोला की। अब दोहा में क्या होता है, दोहा सोरठा का उल्टा होता है, मतलब क्या होगा, सोरठा का उल्टा मतलब क्या है, पहले और तीसरे में तेरह तेरह मात्राएं, दूसरे और चौथे में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हो, उसे हम दोहा कहते हैं। परिभाषा याद हो गई। दोहा क्या होता है, दोहा पहले पहले और तीसरे में चरण में क्या होती है, तेरह तेरह मात्राएं, दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह ग्यारह मात्राएं हो, उसे दोहा कहते हैं। परिभाषा याद हो गई। कोई भी एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसे कि रामचरितमानस वाले, मतलब हनुमान जी का जो चालीसा होता है उसका कोई भी ले लो, श्लोक ले लो, आपको बहुत सारे दोहा मिल जाएंगे एग्जीबिशन में, आसानी से कर सकते हो। हनुमान चालीसा एक बार पढ़ लिया करो यार। अब यहाँ देखो रोला, अब कहता रोला क्या होता है, रोला रो मत चुप जा, रो मत चुप जा, प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं होती हैं, वहां क्या होता है, रोला होता है, है ना। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है, चौबीस मात्राएं, ठीक है। तो प्रत्येक चरण में चौबीस मात्राएं हो, रोला होता है। दोहा पहले में तीसरे में तेरह मात्राएं और दूसरे और चौथे चरण में ग्यारह मात्राएं होती हैं, उसे हम क्या कहते हैं, दोहा कहते हैं। चलो यहां एग्जाम्पल सहित आपको मैंने पूरा बता दिया, उनके लक्षण बता दिए, क्या लक्षण होते हैं, ये चौबीस चौबीस मात्राएं होती हैं, लक्षण हो गया। चलो इस बात को खत्म करते हैं और नीचे जाते हैं। अब नीचे देख लो यहां ध्यान से, अब यहां थोड़ा सा आपको दिखाई देता होगा, दिख रहा है, क्लियर दिख रहा नहीं, बोल देता हूं समझ लेना। यहां कह रहा है निम्नलिखित उपसर्गों में से किन्हीं तीन के मेल बताना है, तो एक शब्द बताना है। उपसर्ग का मतलब क्या होता है, जो शब्द पहले लगे हो उसे उपसर्ग बोलते हैं। जैसे कि यहां क्या दे रखा है, ये तो अधिक लिखा है, ये अधिक लिखा है, ठीक है, ये अधिक लिखा हुआ है, ये सु लिखा है, ठीक है, और ये क्या है, अप लिखा है, ठीक है, ये परी लिखा है। अब इससे क्या उपसर्ग बना सकते हो, ठीक है, एक एक बनाना है। देखो परी से क्या बना सकते हो, परिवार बना सकते हो, परी प्लस बार परिवार होता है ना, परिवार बन जाएगा। एक तो ये हो गया। अप से क्या बना सकते हो, अपना, अपना बना सकते हो ना, तो अपना लगा दो, अप और ना, अप हो जाएगा और प्लस ना जो हो जाएगा वो क्रिया होती है, अपना, अपनाना, ऐसा कुछ भी कह सकते हो, अपनाना, अपनाना भी कह सकते हो। यहां कह रहा है अधिक, अधि से क्या हो जाएगा, अधिकरण भी हो सकता है, अधि प्लस करण, अधिकरण लगा सकते हो, अधिकतर का लगा सकते हो, ठीक है, अधिकतर, अधि, ये जो पहला शब्द है जो ये दे रखा है, ये पहले लगना होना चाहिए, ये पहला लगा हुआ होना चाहिए। सु से क्या हो जाएगा, सुंदरता हो जाएगी, सुंदरता, ठीक है, सुंदर प्लस ता, सुंदरता, ठीक है, तो सुंदर नहीं, सु प्लस, सु प्लस अंत कह सकते हैं, सुअंत, या फिर ऐसा कोई वर्ड लगा सकते हैं तो सु से बनता हो, छोटे सु से, ठीक है, सूर्य, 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 सूर्य प्लस ये ना लगा सकते हैं क्योंकि वो सुंदरता गलत हो जाएगा, ये नहीं बनेगा सुंदरता में। सु से क्या बन सकता है, और कोई वर्ड बना सकते हो सु से।
आ, सुनकर नहीं, सुन तो अलग हो जाएगा, मतलब सु एक वर्ड अलग रखना चाहिए, वो चीज। अब यहाँ देखो पता नहीं ये सह लिखा है क्या है, ऐसा कुछ है, तो वो चीज आप वर्ड लगा सकते हो। लेकिन मैंने आपको तीन बता दी यहाँ, तो यहाँ आपसे केवल तीन के बारे में पूछ रहा है, तीन बता दिए, आप तीनों कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। बाकी सु से कोई वर्ड बना सकते हो, ठीक है। उसके बाद में मैं नीचे चलता हूँ, ध्यान से देखेंगे और क्या है। देखिए इसका देखो खा वाला जो ऑप्शन में जाएंगे तो खा वाला हमसे देखो क्या बोल रहा है, किन्हीं दो के प्रत्यय बताना है। प्रत्यय का मतलब क्या है, लास्ट में जो यूज होते हैं। देखो यहाँ इस प्रकार से लगा है तो ये क्या हो जाएगा, तत्व लिख सकते हैं इसको, तत्व, ता प्लस और व्या, तत्व लिख सकते हैं, बिल्कुल बन जाएगा तत्व, ठीक है। या फिर तव्य लिखा हुआ है, इसको छोटा करके देखता हूं, थोड़ा फट रहा है। देखो बेटा तव्य लिखा हुआ है, ता आधा ता और वा लिखा हुआ है, ठीक है, तव्य लिखा हुआ है, कोई नहीं, इसको देखो आधा ता वा लिखा हुआ है, तो तत्व लगा सकते हैं इसको, क्योंकि ये लास्ट में, ये जो वर्ड प्रत्यय का मतलब होता है लास्ट में जो यूज होते हैं। ता लगा देते हैं, सुंदरता लिख सकते हो इसको, सुंदर प्लस सुंदर प्लस ता होता है ना, तो सुंदरता इसका बन जाएगा बेटा, ठीक है, सुंदरता ये बन जाएगा। पन की बात करें, जो हट लिखा है हट, तो कह सकते हैं अड़क हट, लड़का है ना बोलते हैं, हाँ आ, क्या होता है उसको बोलते हैं, हट हट नहीं, हट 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 लास्ट में लगना चाहिए हट, ठीक है। तो अड़हट, लड़क हट, लड़ लड़हट कह सकते हैं, लड़ उड़क हट, उड़हट, उड़हट, उड़हट भी बोलते हैं ना, कुछ वर्ड होते हैं। तो हट जो लास्ट में ऐसा वर्ड होना चाहिए जो आपके दिल में आए, वो चीज लगा सकते हो। पन की बात करें, अपनापन लगा सकते हो, अपना प्लस पन, अपनापन होता है ना, तो वो लगा सकते हो पन में, अपनापन। तो ऐसे कुछ वर्ड बनाना है जो आपको लास्ट में यूज हो और जो हम लोग बोलते हैं, ठीक है, ये चीज होता है प्रत्यय में, ठीक है। कोई भी बना सकते हो, बहुत सारे वर्ड होते हैं जो आप बना सकते हो। अब यहां देखो ध्यान से, अब हमें क्या करना है, यहां देखो गा वाले बोला गया है दो के उपसर्ग बताना, उपसर्ग मतलब समास विग्रह बताना, सॉरी उपसर्ग हम कर चुके हैं, अब हमें समास विग्रह देखना है। समास विग्रह छह, समास कितने होते हैं, छह प्रकार के होते हैं। अब हमसे देखो त्रिवेणी बोला गया है, रात दिन में कौन सा होता है, द्वंद्व समास होता है बेटा, द्वंद्व, द्वंद्व समास होता है, क्योंकि जिसमें आपस में विलोम हो, रात दिन, माता पिता में भी द्वंद्व समास होगा, ठीक है, द्वंद्व समास होगा, ठीक है, द्वंद्व समास होगा, ठीक है, इसको याद रखना है, समास होगा। चलो यह तिरंगा में तीन रंग है तो ये द्विगु समास हो जाएगा बेटा, ये द्विगु समास हो जाएगा, ठीक है। कोई दिक्कत है तो कोई दिक्कत कहीं कमी आपको गलत लग रहा है तो मुझे कमेंट कर देना, ठीक है, बाकी मेरे हिसाब से सही है। त्रिवेणी, तीन बेड़ो, तीन बेड़ी वाला त्रिवेणी कह सकते हैं, तो त्रिवेणी एक्सप्रेस, तो हो सकता है त्रिवेणी का कोई अर्थ बहुत दूसरा अर्थ निकलता है तो बहुव्रीहि समास में आ जाएगा और त्रिवेणी वाला द्विगु समास के अंतर्गत रखा जाएगा ये, ठीक है। तो ये चीज होता है। चलो हम समझ चुके हैं इसको। अब क्या करना है, देखो ये चीज क्लियर हो गया। अब यहां देखेंगे, आप इसको देख लीजिए, ये हमसे क्या बोल रहा है, थोड़ा सा ये धुंधला आया है, लेकिन मैं निम्नलिखित में से किन्हीं दो के आपको क्या बताना है, आ, इसमें आपको लिखना था बेटा समास क्या है, सॉरी इसका लिखना था हमें पर्यायवाची, नहीं, इसका हमें लिखना था, एक मिनट रुको, उपसर्ग नहीं, प्रत्यय नहीं, इसको लिखना था, एक जस्ट मोमेंट रुकेंगे। इसका जो क्वेश्चन का आंसर वो होगा ना, एक मिनट रुकता, इसको छोटा करके देखता हूँ ताकि आपको समझ में आए। हाँ, तो यहाँ लिखता था आपको तत्सम शब्द। देखो ये आ, ये इसमें आपको घा वाले ऑप्शन में तत्सम शब्द देखना था, तत्सम, ठीक है, तत्सम शब्द देखने को बोला गया हमसे। तत्सम शब्द क्या होगा, जैसे कि आज का तत्सम क्या शब्द क्या होगा, आज का ये गाब लिखा है बेटा, गाब, गाब का तत्सम शब्द क्या होगा, पानी का तत्सम शब्द क्या होगा, ये दूध लिखा है बेटा, दूध, दूध का तत्सम क्या होगा। अब यहां रखना, ये ये मैंने बड़े यहां लिख दिए। आज का क्या होता है, आज का आपका आज जो है वो पर क्या कहेंगे, आज का क्या वर्तमान कह सकते हैं, ठीक है, वर्तमान, या फिर इसको छोड़ दीजिए, आज का समझ में नहीं आ रहा तो गाब का लिख दीजिए। गाब को हम ग्राम बोलते हैं, गाब को ग्राम, ग्राम बोलते हैं ना, वो पानी को जल बोला जाता है बेटा, जल बोला जाता है। दूध को दुग्ध बोला जाता है, दुग्ध, दुग्ध बोलते हैं। तो ये मैंने तीन यहाँ क्लियर कर दी, आपको कोई इशू है तो बता सकते हो, ठीक है, जो मुझे पता था वहां मैंने आपको पूरा क्लियर कर दिया। एक आज की बात करें, यदि ऑप्शन होता तो मैं यहाँ क्लियर कर देता कि ऑप्शन क्या रहने वाला है, ऑप्शन से बहुत बेहतर हो जाता है, लेकिन ऑप्शन यहाँ नहीं दे रखे, मैं अपने मन से कर रहा हूँ, कोई इशू नहीं है। देखो यहाँ उसके बाद में इसको देखेंगे एक बार, क्या निम्नलिखित में से किन्हीं दो समाजों के दो पर्यायवाची, दो दो पर्यायवाची लिखने हैं, दो समाज है उनके दो दो पर्यायवाची लिखना है, कौन से होंगे दो दो पर्यायवाची। देखो यहां देखो इंद्र के दो पर्यायवाची लिख दीजिए, बंदर, यहां देखो बंदर लिखा है बेटा, बंदर, यहां इंद्र लिखा है, इंद्र देवता जो होते हैं ना वो, ये गंगा लिखा है, गंगा के दो पर्यायवाची, यहां बिजली लिखा है, बिजली। अब यहां हमसे पूछा गया, अब देखो आप जानते हैं गंगा, गंगा को क्या बोले, कालिंदी भी बोलते हैं, गंगा को क्या बोला जाता है बेटा, गंगा को बोला जाता है, देखो गंगा को भागीरथी भी बोलते हैं, भागीरथी याद रखना, भागीरथी भी बोलते हैं, भागीरथी, ठीक है, भागीरथी भी बोलते हैं। और एक वर्ड और हमसे दो दो पूछा है, दो दो बता देता हूं। एक बोला जाता है मंदाकिनी, मंदाकिनी, मंदाकिनी भी बोला जाता है। अब बंदर को क्या बोलते हैं, बानर बोलते हैं, बानर बोलते हैं। और क्या बोलते हैं बंदर को, कपि भी बोलते हैं, कपि, कपि माने बानर होता है। और कपि को एक वर्ड और लिख देते हैं जिसे कहते हैं कपीस भी बोलते हैं, कपीस, कपीस भी बोला जाता है। अब देखो इंद्र को क्या बोला जाता है, इंद्र, इंद्र को क्या बोला जाता है, इंद्र को देव, देव क्या बोला जाता है, देवराजा, देवराज बोला जाता है। देवराज इंद्र ना होता है, देवराज को बुलाओ, इंद्र को बुलाओ कहते हैं ना, तो देवराज भी बोला जाता है इंद्र को। और वहीं किसे बोला जाता है, सुरेंद्र भी बोला जाता है, सुरेंद्र, सुरेंद्र भी इंद्र को बोलते हैं, सुरेंद्र भी इंद्र को बोलते हैं। एक और लिख सकते हो, देवपति भी बोल सकते हैं, देवपति, देवों का पति, देवों का स्वामी जो होता है, सभी देवताओं का स्वामी, देवपति, जो भी इंद्र का पर्यायवाची हो गया, आप समझ सकते हो, नोट कर लिया होगा। चलो।
उसके बाद में दस का का देख लो, दस के का में क्या दे रखा है, निम्नलिखित में से किन्हीं दो के संधि विच्छेद करनी है और संधि का नाम भी बता रहा है, हमसे पूछा है। अभी बात करें देखो इत्यादि, यहां लिखा है इस तरीके से इत्यादि। अब इत्यादि में क्या होता है, इति प्लस आदि, इति प्लस आदि। अब आप लगाओ कौन सा संधि होगा, यहां देखो या आया है, यहां या आया हुआ है, या में क्या होता है यण संधि, ये यण संधि है बेटा, यण संधि लगा दो, ये यहां या राला बा आ जाए वहां यण संधि होती है। यह क्या है, स्वागतम, इस तरीके से लिखा हुआ है ये स्वागतम, ठीक है। अब जब स्वागतम लिखा है तो क्या होता है, सु प्लस आगत, ठीक है, सु प्लस आगतम लिखेंगे, आगतम, आगतम, स्वागतम होता है। अब देखो सु प्लस बा आया है, देखो यहां बा आया है ना, अब बा आया है तो ये भी यण संधि होगी बेटा, यण संधि के अंदर रखा जाएगा। इसको देखो ये क्या है, बलंतर क्या है, मात्रज्ञा, क्या क्या लिखा है इसको <clears throat> एक बार देखेंगे। हम्म जस्ट मोमेंट, ये हो गया मात्रज्ञा है क्या, ये मात्रज्ञा होगा, छोटा करके देखते हैं एक बार। हाँ मात्रज्ञा है ये, मात्रज्ञा, ठीक है। अब देखो मात्रज्ञा क्या होता है, मात्रा प्लस, देखो यहां मात्रज्ञा लिखा हुआ है, मात्राज्ञा इस तरीके से लिखा हुआ मात्रज्ञा, ठीक है। तो मात्रज्ञा को क्या हो जाएगा, मात्र प्लस आज्ञा हो जाएगा, ठीक है, मात्रज्ञा जैसे लिख सकते हैं, ठीक है बेटा। इसको हो जाएगा, इसका जैसे संधि विच्छेद करेंगे तो हो जाएगा मात्र प्लस आज्ञा, मात्रज्ञा, इस तरीके से लिखा जाता है, मात्र प्लस आज्ञा मात्रज्ञा होता है। और आप इस तरीके से बड़े आसानी से लिख सकते हैं। अब ये त्रा आया है, देखो ता आधा रा, तो ये क्या हो जाएगा, ये बेटा व्यंजन संधि हो जाएगी, व्यंजन संधि हो जाएगी। ये कौन सी संधि हो जाएगी, व्यंजन संधि हो जाएगी। हमने संधि के नाम भी नोट कर लिए। स्वागतम में यण संधि हो जाएगी, इत्यादि, इति प्लस आदि इत्यादि हो जाएगा, सु प्लस आगतम स्वागतम हो जाएगा। और इसमें कौन से, इन दोनों में यण संधि हो जाएगी। इसमें जो मैंने तीन बता दिए आपको क्लियर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। अब ये समझ में आ गया आपको। चलो अब नीचे जाते हैं और नीचे आपको ये पढ़ देखना है एक बार, ये क्वेश्चन को देख लो। देखो ये क्वेश्चन बोल रहा है, ध्यान से देखो, यह कह रहा है, ये देखो कह रहा है नदी और मती शब्द के आपको पंचमी व्यक्ति उतने, नदी का पांचवी व्यक्ति में क्या होगा। मैंने यह विभक्ति तो पढ़ी नहीं है, संस्कृत तो नहीं पढ़ा इतना ज्यादा, लेकिन फिर भी आप देख लेना, नदी पांचवी व्यक्ति में जो भी हो, अदतम पदतम क्या नहीं क्या क्या होता है यार, वो उसमें लगा लेना। उसके बाद में यहाँ देखिए गा वाला जो क्वेश्चन दे रखा है, किसी एक धातु अलंकार उनके वचन पुरुषों के नाम बताना है। इसमें इतनी धातु दे रखी है, इसमें आपको ये बताना है ये कौन सी आ, कौन सी धातु के अंदर रखा गया और किसमें रखा गया है, ये क्वेश्चन पूछा है, ठीक है। तो आप एक बार देख लेना इसको ध्यान से।
समझ में आ जाएगा। और उसके बाद में यहाँ इस क्वेश्चन की बात की जाए, यहाँ देख लीजिए, निम्नलिखित में से दो वाक्यों का आपको संस्कृत में आपको अनुवाद करना है। मतलब दो वाक्य यहाँ दे रखे हैं, इसका आपको पांच दे रखे हैं, उसमें से आपको दो का संस्कृत में अनुवाद करना है। जैसे गांव के समीप विद्यालय है तो गावम समीपम अध्याय, ऐसे कुछ बोलते हैं, संस्कृत मुझे आती नहीं है लेकिन मैं आपको बता रहा हूं। तो गांव के समीप, गांव के समीप विद्यालय है तो कैसे लिखेंगे, गांव समीपम विद्यालयम, इस पर कैसे लिखेंगे ना, तो वो चीज है। दो लड़के पढ़ रहे हैं, पढ़ रहे हैं तो कैसे बोलेंगे इसको संस्कृत में, गाव का दूध कह सकते हैं, गाय का दूध पीना चाहिए, इसको संस्कृत में बनाना है, जो आपको बना सके कर सकते हो। उसके बाद में यहां नीचे देखो, गायम दूधम पीवानी <laughs> ऐसा ना होगा, जो आपको संस्कृत आती हो, मुझे संस्कृत नहीं आती यार, मैं बताऊं तो आप उसको देख लेना, ठीक है। बाकी अब यहां देखो ग्यारहवें क्वेश्चन को, यहां कह रहा है निम्नलिखित में से किसी एक विषय पर आपको निबंध लिखना है। मेरे प्रिय पुस्तक, आपकी जो भी सबसे प्रिय विषय है, पुस्तक है, उस पुस्तक के बारे में आपको लिख देना कि मेरी जो फिजिक्स की बुक है वो मेरी सबसे प्रिय है, हिंदी की बुक है वो सबसे प्रिय है, संस्कृत की बुक है वो सबसे प्रिय है। इसमें क्या प्रिय है उस प्रिय के बारे में बताना है। या फिर आपको सूरदास के ऊपर एक निबंध लिखना है, सूरदास क्या थे, वो उसने क्या क्या लिखा, सूरसागर, सूरसारावली, साहित्य लहरी, उनकी रचनाएं थी, वो उनका जन्म यहाँ हुआ था, लौड़ा लक्षण जो भी लिखना है लिख दो बना बना के, वो तो सभी करते हैं यार। यहाँ देखो यहाँ कह रहे हैं पर्यावरण संरक्षण के ऊपर। पर्यावरण संरक्षण का मतलब क्या होता है, पर्यावरण को कैसे रोकोगे आप, बढ़ रहा है बहुत ज्यादा प्रदूषण वगैरह, तो उसके बारे में, उसका संरक्षण कैसे करोगे, प्रदूषण को कैसे रोकोगे। आतंकवाद की समस्याएं, अब आतंकवाद को तो सभी जानते हैं, बम छोड़ दिया तो उसको कैसे रोकेंगे, ठीक है, उस समस्याओं को कैसे खत्म करोगे। यहां कह रहे हैं नारी शिक्षा का प्रभाव, नारी शिक्षा का प्रभाव मतलब नारी जानते हो फीमेल, उसका शिक्षा पर इफेक्ट क्या पड़ रहा है, उस इफेक्ट के बारे में मेरे हिसाब से आप पुस्तक के बारे में लिख दीजिए, आतंकवाद के बारे में लिख दीजिए, आप बना बना के कर पाओगे। और पर्यावरण, इन बाकी इन दोनों के बारे में थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। आपने यदि सूरदास का पर्यावरण वो आ, उसका जीवन परिचय पढ़ा होगा तो आप यहाँ लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, उसको भी आप एक्सप्लेन कर सकते हो। अब यहाँ देखो जो बारहवां क्वेश्चन है वो जिला बाई जिला के आधार पर होता है। जैसे कि आपका जिला बरेली पड़ता है तो आपके लिए मेवाड़ मुकुट के बारे में आपसे पूछता है, मुक्तिदूत जो भी है मुक्तिदूत के बारे में, आप जो भी आप जिस भी जिले से हैं उस जिले के आधार पर आप इन क्वेश्चनों को पढ़ेंगे, आपका जो भी होता है आप देख सकते हो। जैसे कि बरेली जिला से मैं हूं तो जो बच्चे ने बरेली जिला से किया है वो मेवाड़ मुकुट वाले ने किया है, तो आप मेवाड़ मुकुट वाला आप सॉल्व करेंगे। उसके बारे में आपको द्वितीय उत्सव में कि लक्ष्मी के सारांश मतलब लक्ष्मी ने क्या कहा था उसके बारे में बोला गया है। मेवाड़ मुकुट के का या कह रहा है खंड काव्य के आधार पर जो दौलत का चरित्र चरित्र था उसके बारे में आपसे पूछा। तो ऐसे कुछ क्वेश्चन जो सिंपल वाले होते हैं आप उसको बना, देखो हिंदी में ऐसे जो थ्योरी बाजी होती है उसको बना बना के लिखा जाता है, समझ रहे हैं ना मेरी बात को, तो वो चीज हमें फॉलो करनी है। अब आपको वीडियो कैसे लगी कमेंट सेक्शन में आप जरूर बताइएगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि आप इन क्वेश्चनों को, मैंने 2022 के लिए इंपॉर्टेंट दे रखे हैं, आप जाके प्लेलिस्ट में देख लेना, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, आप देखो जबरदस्त तरीके से, फिर बताना कि हाँ जो पेपर में आपने दिया सर वही आया। तो चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए। Thank you for watching video.
Bye bye.